नमस्कार, स्वागत एवं अभीननन, पुना मेरे चैनल अक्षे ज्यान पे, आज अभ्यास प्रिश्णोती की अगली श्रिंकला में हम देखेंगे प्रग्या कक्षा आठ की जो पुस्तक है, उसके पार्ट 11 की आत्म निर्वर्ता के सभी प्रिश्णों को लेकर उपस्तित हु पहला प्रिश्ण है, इस पार्ट का उदेश क्या है, सही विकल्प का चिन लगाईए, युवाओं में नई स्पूर्ती भनना, युवाओं को कर्म में लगाना, युवाओं को आत्म निर्वर्त बनने की प्रेर्णा देना, युवाओं को महापुरुसों के जीवन की प्रे रख्ष्ञ नीचे रखता है उतना ही तीर उसका ऊपर जाता है तो हमारा सही उत्तर का गा, युवाँ को आत्म निर्वर बनने की प्रेरना देना प्रेश्न दूसरा निम्लिके त्वंक्तियों का आसे स्पस्ट कीजिए नम्रता ही सुतंत्रा की धात्री या माता है आश है जिसके पास नम्रता है वही सुतंत्र है जो हैंकार है वो सुतंत्र नहीं हो सकता नम्रता के लिए सुतंत्रता का गुण होना आवशक है सुथंत्रता के गुण के लिए बड़ों का आदर करना, छोटों को प्यार करना वा समान भाव से देखना जरूरी है खा, युवां को ये सदा स्मर्ण रखना चाहिए कि उसकी अकांग्षाएं उसकी योकता से कहीं बड़ी हुई है आशा है, मनुष की अकांग्षाएं उसके साधन और छमता से ज़्यादा हैं, उतने ही पैर पसा रहें जितनी उसकी चादर हो गा, मनुष का बेड़ा उसके हाथ में है, उसे वह चाहे जिधर लगाए आशा है, मनुष अपने कर्मों के लिए स्वयम जिम्मेदार है, वह चाहे तो अच्छा कर सकता है, अथ्वा बुरा भी कर सकता है वह अपने भाग को खुद बनाता है, परिस्तियों से मनुष लड़ सकता है या पिर उसके अधीन हो सकता है इसके पश्यात घाहे अध्यवासी लोगों ने अपनी सम्रधी का मार्ग निकाला है आशा है, चित्वित्ती की दृता से दरिद लोग दरिदता, अपढ़लोग अग्यता से निकलकर उन्नत तथा सफल हुए है प्रेशन तीसरा, उपन्यास कार स्टॉक ने अपना रिन किस तरह उतारा उतर है, उपन्यास कार स्टॉक ने अपनी प्रतिवा का सहरा लेकर अनेक उपन्यास थोड़ी समय के बीच लिख कर लाखों का रिन उतार दिया अपनी दिर्ड इच्छा सकती, मेहनत वा लगन से बड़ी से बड़ा कार इंसान कर सकता है प्रेशन चौथा समुखा कौन सा शब्द या वाक्यां समुखा में दिए गए किन से समन्दित है चाट कर समुखा के समुख लिखे तो समुखा में है चापा मार्यूत, अमेरिका की खोज, धनुर्दर, सत्यवादी, अधिन्ता नहीं स्विकार की, सिता की खोज समुखा में हरिशन, महाराणपताप, हनुमान, कॉलंबस, शिवाजी, एक लब तो हरिशन सत्यवादी थे, महानार रप्रताप ने अधिन्ता ने स्युकार की, हनमान ने सिता की खोच, कॉलंबस ने अमेरिका की खोच, शिवाजी नी छापा मार यूद, और एक लब थे धन्नुर्धर, भाषा की बात दी गए शब्दों के पूर आत्म लगा कर ने शब्द तो ये ने शब्द बनी, इसके पक्षात प्रशन तीसरा, नीचे लिखे समास पदों का विग्रे है, कीजिए और समास का नाम लिखे, एहंकार वृत्ती, एहंकार की वृत्ती, तत्पुरु समास, आत्म संसकार, आत्म का संसकार, तत्पुरु समास, आत्म मर्यादा, आत्म की मर्यादा तत्पुरुस समाज चित्वृत्ती चित्की वृत्ती तत्पुरुस समाज राम लक्षमन राम और लक्षमन दो अन्य समाज इसे पशात प्रेश्च चौथा स्वतन्तता का विप्री तार्थक है आजादी परतंत्रता स्वावलंबन उत्तर होगा परतंत्रता इस झाल झाल